Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So MPSET 2024 examination की अगर आप भी तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो मैं लेकर आई हूं, जहां पर कंप्लीट Paper 1 के 20 ऐसे टॉपिक्स की लिस्ट आपको दूंगी जो कि ज़रूर एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। प्रीवियस एग्जामिनेशंस को बहुत अच्छे से एनालाइज करने के बाद ही ये वीडियो मैं लेकर आ रही हूँ, तो आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि इन 20 टॉपिक्स को खास तौर पर आप बिल्कुल भी मिस ना करें। तो इसी के साथ फिर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए स्टूडेंट्स, Paper 1 में टोटल 10 यूनिट्स हमारे पास होती हैं एंड यहाँ पर हम टीचिंग एप्टीट्यूड के टॉपिक्स में से स्टार्ट करते हैं। सो टीचिंग एप्टीट्यूड में एक आप लोगों को टॉपिक नजर आएगा जिसका नाम है ऑनलाइन टीचिंग मेथड्स। ठीक है, ऑनलाइन टीचिंग मेथड्स में आपके पास बहुत सारे पोर्टल्स हैं जो कि सरकार के द्वारा लॉन्च किए गए हैं, जिसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट पोर्टल है स्वयं पोर्टल। आप लोगों को स्वयं में से 100% श्योर है कि क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही। अगर स्वयं से क्वेश्चन नहीं आता है तो एक टॉपिक होता है स्वयं प्रभा, यहां से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो पहला टॉपिक ये हो गया। दूसरे टॉपिक पर जाने से पहले स्टूडेंट्स आपको बता दूं कि Paper 1 Preparation पर मेजर फोकस रखिए एंड इसके लिए कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूं जो कि एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल, लेटेस्ट क्वेश्चंस के pattern and previous year examination को बहुत अच्छे से एनालाइज करने के बाद बनाया गया है। यहाँ पर आपको डेली 3 लाइव लेक्चर्स हम प्रोवाइड करवाते हैं। इन लाइव लेक्चर्स के साथ एग्जाम से पहले आपका 100% सिलेबस कवर हो जाएगा। सिक्स्थ मई यानी कि अपकमिंग मंडे से हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है। इसमें आपको एग्जाम से पहले सिलेबस तो कवर करवाएंगे ही, साथ ही topic wise MCQs and mock test भी हम देते हैं, जिसमें से guaranteed as it is questions exam में देखने को मिलेंगे। फ्री वीडियोस को देखना चाहते हो तो जरूर Global Online ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको कोर्स का नाम लिखना है। यहाँ पर जैसे ही आप कंटेंट पर जाते हो तो आपके सामने फ्री वीडियोज भी हैं, कंप्लीट कोर्स भी है जिसमें आप देख सकते हो PDF Notes, वीडियोस, सब कुछ ऐसे मिल जाएगा कि इसके अलावा आपको एक्स्ट्रा कोई बुक या एक्स्ट्रा कुछ नोट्स या मॉक टेस्ट लेने की जरूरत नहीं है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट करके हमसे इसकी पूरी जानकारी ले सकते हो। सो स्टूडेंट्स, इसी के साथ अगला टॉपिक अब आपको बताती हूँ। सो टीचिंग एप्टीट्यूड में ऑलरेडी हमने स्वयं और स्वयं प्रभा टॉपिक बता दिया। सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है इवैल्यूएशन सिस्टम। ठीक है, इवैल्यूएशन का मतलब होता है मूल्यांकन। मूल्यांकन प्रणाली के डिफरेंट टाइप्स होते हैं, इन टाइप्स को आपने जरूर पढ़ना है। इनके कॉन्सेप्ट पढ़ने के साथ सिर्फ एग्जाम में आंसर्स आपको नहीं मिलेंगे। इवैल्यूएशन सिस्टम के टाइप्स के जितने भी PYQs हैं, जितने भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं, वो मैं आपको करवाऊंगी। आपने वो पढ़कर जाने हैं ताकि इजीली आप आंसर्स को आइडेंटिफाई कर सको।
थर्ड इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिसर्च एप्टीट्यूड में से। सो रिसर्च एप्टीट्यूड में आप लोगों से टाइप्स ऑफ रिसर्च के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। टाइप्स ऑफ रिसर्च में से जरूर क्वेश्चंस आएंगे ही। इसके अलावा टाइप्स ऑफ रिसर्च के साथ साथ आपके पास होते हैं स्टेप्स ऑफ रिसर्च। अब यहाँ पर एक आप लोगों को चीज जानना बहुत जरूरी हो जाता है कि स्टेप्स में कितने स्टेप हैं। कोई बच्चे बोलेंगे सात स्टेप्स हैं, कोई बच्चे बोलेंगे आठ स्टेप्स हैं। तो देखिए एज इट इज आप लोगों से स्टेप्स नहीं पूछे जाते, ये स्टेप्स भी अपने आप में एक बहुत बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है। जैसे कि स्टेप्स में एक स्टेप आता है सैम्पलिंग। ये सैम्पलिंग अपने आप में ये कितना बड़ा और इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि आपको जरूर पढ़कर जाना है। एक टॉपिक आ जाता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग, ये आप लोगों को जरूर पढ़कर जाना है, ठीक है। तो टाइप्स और फोर्थ टॉपिक है स्टेप्स ऑफ रिसर्च, जिसके सब पार्ट्स मैंने आपको बता दिए। हर एक स्टेप को डिटेल में पढ़ना बहुत जरूरी है एग्जामिनेशन के लिए। फिफ्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी मैं आपको रिसर्च एप्टीट्यूड का ही बताती हूँ, वो है इंडक्टिव और deductive research. Inductive and deductive research, गुणात्मक और मात्रात्मक अनुसंधान। यहां से श्योर क्वेश्चन आप देख सकते हो एग्जामिनेशन में। सिक्स इंपॉर्टेंट टॉपिक है कम्युनिकेशन। सो कम्युनिकेशन में एक टॉपिक पूछा जाता है बैरियर्स ऑफ इफेक्टिव कम्युनिकेशन। इसमें हमारे पास बहुत से बैरियर्स होते हैं, जैसे सिमेंटिक, फिजिकल, ठीक है, कम्युनिकेशनल बैरियर्स के बहुत टाइप्स होते हैं। उसमें से आप लोगों को उसकी प्रॉपर्टीज पढ़कर जानी है, कौन सा बैरियर क्यों होता है, या कोई बैरियर अगर आ गया है तो उसको कैसे हम सही कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। मेजरली हमने देखा है कि इसमें से मैच द फॉलोइंग के क्वेश्चंस आप लोगों को देखने को मिलते हैं, ठीक है। सेवेंथ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी आपको कम्युनिकेशन से ही बताती हूँ, जो कि है types of communication. Types of communication में आपके पास इंटरपर्सनल, इंट्रापर्सनल, मास कम्युनिकेशन, ठीक है, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल कम्युनिकेशन आता है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। सो स्टूडेंट्स, अब कंफ्यूज नहीं होना है कि ये टॉपिक कहाँ से पढ़ें। ये सभी टॉपिक्स मैं ऑलरेडी आप लोगों को इस कोर्स में भी करवा चुकी हूँ और लाइव लेक्चर्स भी मैं आपको करवाऊंगी एग्जाम तक, तो आप लोग ज़रूर इसको ज्वाइन कीजिए, क्योंकि एग्जाम में अगर फर्स्ट अटेम्प्ट में एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो ये समझना ज़रूरी होता है कि कैसे हम तैयारी करें, तो इसके लिए गाइडेंस ज़रूरी होती है, ठीक है। एंड और भी अगर आपको कोई हेल्प चाहिए स्टूडेंट्स, तो आप सभी के लिए एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप मैंने बनाया है। इस टेलीग्राम ग्रुप में Paper 1 के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स या इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स मैं आपके साथ रेगुलर बेसिस पे शेयर करती रहती हूँ। इसकी खास बात यह है कि इसमें डिस्कशन के लिए भी आप सब एक्टिव हो सकते हैं। किसी को कोई डाउट है, कोई भी प्रश्न है, तो यहाँ पर हमारे साथ वो भी शेयर किए जा सकते हैं। तो आप टेलीग्राम पे इस कोर्स को, इस बैच को, इस ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ये फ्री है बिल्कुल सभी के लिए। एंड PYQs भी इसी यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहीं से आप लोगों को एक क्लियर आइडिया मिलता है कि एग्जामिनेशन को कैसे आपने क्वालिफाई करना है, क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। ओके, सो अगला है फिर टॉपिक नंबर एट, इसका नाम है रीजनिंग। ओके, रीजनिंग यूनिट में से हम देखते हैं, इसमें से आप लोगों को नंबर सीरीज में से जरूर क्वेश्चन देखने को मिलेगा। नंबर सीरीज नहीं मिलता है तो लेटर सीरीज में से जरूर देखने को मिलेगा। ओके, अगला नाइन्थ टॉपिक मैं आपको लॉजिकल रीजनिंग यूनिट से बताऊंगी। इसमें होता है एक topic classical square of opposition. Classical square of opposition में से आपको श्योर क्वेश्चन देखने को मिलता है। ए ई आई ओ वाला कॉन्सेप्ट इसमें रहता है। एंड एक लॉजिकल रीजनिंग का ही एक और पार्ट होता है इंडियन लॉजिक। ठीक है, इंडियन लॉजिक काफी बच्चों ने अगर देखा होगा तो उनको टफ लगता है, लेकिन इसको पढ़ने का एक तरीका सिर्फ पीवाईक्यूज ही है। यूजीसी नेट के जितने भी पीवाईक्यूज हैं सिर्फ वो पढ़ लीजिए, इंडियन लॉजिक आप लोगों को बहुत आसानी से कवर हो जाएगा। ओके, दस टॉपिक्स मैंने बता दिए। अब इलेवेंथ टॉपिक आप लोगों को बताती हूँ। सो इलेवेंथ टॉपिक भी मैं आप लोगों को लॉजिकल रीजनिंग का ही बताऊंगी। जैसे मैंने इसमें आपको बताया कि आ, आप लोगों ने पीवाईक्यूज पढ़ लेने इंडियन लॉजिक के, इसके साथ ही जो वेन डायग्राम्स होते हैं उनको प्रैक्टिस कर लेना है। वेन डायग्राम्स बहुत आसान होते हैं, आप एक दिन में इसको कवर कर सकते हो और अपने दो से चार नंबर भी पक्के कर सकते हो। तो वेन डायग्राम्स लॉजिकल रीजनिंग में आ जाते हैं। ट्वेल्थ इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आईसीटी में से आपको बताऊंगी। आईसीटी का आप लोगों को एक तो मेमोरी यूनिट पढ़कर जाना है, ठीक है, रैम क्या होती है, रोम क्या होती है, प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, ठीक है। सो ये मेमोरी यूनिट्स आप लोगों को पढ़कर जानी है जरूर। इसके बाद हम आईसीटी में से एक चीज मैं आप लोगों को और बताती हूँ। एक नया कॉन्सेप्ट आया है वेब 1.0, 2.0 और 3.0, ये आप लोगों ने पढ़ लेना है। वन आवर का एक लेक्चर होगा इसका, वो मैं लाइव में ही आप लोगों को पढ़ाऊंगी। ये आप लोगों ने पढ़ लेना है, इसमें से जरूर एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। इस टॉपिक के भी पीवाईक्यूज पढ़ लेना, नेट में जो पूछे गए हैं, इजीली चीजें कवर हो जाएंगी। सो फोर्टीन्थ नंबर का टॉपिक जो है वो पीपल एंड एनवायरनमेंट का रहेगा। Sustainable development goals, millennium development goals को जितना ज्यादा हो सके पढ़ लीजिए। कब ये गोल्स बने थे, कौन कौन से इनके टारगेट्स हैं, ये आपने पढ़कर जाना है, ठीक है। इसके अलावा फिर एसडीजी, एमडीजी, इसके अलावा एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ प्रोटोकॉल्स हैं, ठीक है, कुछ प्रोटोकॉल्स हैं जैसे कि क्योटो प्रोटोकॉल होता है, पेरिस एग्रीमेंट है, ये कब बनाया गया, क्यों बनाया गया, कितने देश इसमें जुड़े हैं, क्या इसके पीछे का रीजन था, ये आपको पढ़कर जाना है। सिक्सटीन्थ नंबर का टॉपिक है ग्रीन हाउस गैसेस के नेम आपको पढ़ने हैं, कौन सी ग्रीन हाउस गैस सबसे ज्यादा है, कौन सी कम है, किस ग्रीन हाउस गैस को कैसे रोका जा सकता है, कैसे कंट्रोल करके अपने एनवायरनमेंट को बचाया जा सकता है, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों को एसिड रेन एक ऐसा टॉपिक है जो कि जरूर पढ़ना है। एसिड रेन में कौन कौन से केमिकल्स होते हैं, कौन कौन सी चीजें इन्वॉल्व होती हैं, क्या क्या इससे नुकसान हो सकता है, ये सब पढ़ना है, ठीक है। Then we have unit number ten, higher education system. इसमें आपको सबसे पहले तो एंशिएंट इंडियन यूनिवर्सिटीज के बारे में पढ़कर जाना है, जैसे तक्षशिला यूनिवर्सिटी कब बनी, क्यों बनी, ये पढ़ना है। दूसरे नंबर पर आपको आ, कुछ कमीशंस हैं जैसे कि UGC university grant commission, AICTE होता है, एनपीटीईएल होता है, ये क्यों बना, कब बना, कहाँ कहाँ इनके हेडक्वार्टर्स हैं, कौन इनके चेयरपर्सन पहले थे, फर्स्ट चेयरपर्सन कौन है, अब कौन है, ये पढ़ना है, ठीक है। और ट्वेंटियथ नंबर पर NEP 2020 national education policy 2020 जरूर से आप लोगों को पढ़कर जाना है। सो ये है Paper 1 MPSET के Most Important 20 ऐसे टॉपिक्स जो हर बार आते हैं एंड अपकमिंग एग्जाम में भी ज़रूर आएंगे, ठीक है। तो आप लोगों को ज़रूर इसको अच्छे से रिवाइज करना है। कोई भी गाइडेंस चाहिए तो मैंने आपको ये टेलीग्राम ग्रुप का एड्रेस बता दिया है, इसको ज्वाइन कीजिए, यहाँ पर अपने डाउट शेयर कीजिए। जो भी क्वेश्चंस या जो भी कॉन्सेप्ट्स मैं यहाँ पर शेयर करती हूँ वो हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.